नमस्कार दोस्तों, CRESCENT EDUCATION CLASSES में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज से हम एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है उत्तराखंड परीक्षा वाणी सीरीज। दोस्तों पीसीएस का एग्जाम है 3 अप्रैल को, जबकि समीक्षा अधिकारी एवं सहायक समीक्षा अधिकारी महाधिवक्ता कार्यालय के अंतर्गत एग्जाम होने वाला है 27 मार्च को। तो आर ओ आर ओ के लिए आपके पास एक हफ्ते का समय है, जबकि पीसीएस के लिए 2 हफ्ते का समय है। तो इन दो एग्जाम को ध्यान में रखकर दोस्तों हम ये सीरीज चला रहे हैं। ये बूस्टर क्लासेस होने वाली हैं दोस्तों, ये आपको कॉन्फिडेंस से भर देगी एग्जाम में जाने से पहले। परीक्षा वाणी दोस्तों उत्तराखंड की आप जानते हैं कितनी महत्वपूर्ण बुक है, इसके बिना आप कोई भी एग्जाम क्रैक करने की सोच भी नहीं सकते उत्तराखंड में। तो यहाँ से बहुत सारे प्रश्न आने की संभावना रहेगी। तो उत्तराखंड परीक्षा वाणी जो अभी अद्यतन है, लेटेस्ट है, इसके हम दोस्तों सारे एमसीक्यू आपको करवाएंगे इन वीडियोस में। आज है प्रैक्टिस सेट 1, आज तकरीबन 70 टू 78 एमसीक्यू आप करेंगे, लेकिन आपको दोस्तों बहुत कुछ यहाँ पर आज सीखने को मिलेगा। अगर आता भी है तो भी देखो, आपका रिवाइज हो जाएगा, नहीं आता तो, तो ज़रूर देखो, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें दोस्तों आज आपको जानने को मिलेगी उत्तराखंड के बारे में। आप चाहे अन्य एग्जाम की तैयारी भी करते हैं, चाहे पटवारी हो, चाहे पुलिस हो या उत्तराखंड का कोई भी अन्य एग्जाम, उसके लिए भी ये सीरीज़ फ़ायदेमंद है। तो अगर आपको हमारा काम पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर शेयर कर देना अपने दोस्तों के बीच में, लाइक भी कर देना और चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, निम्न पक्षियों में से कौन सा उत्तराखंड का राज्य पक्षी है? चार ऑप्शन है, घोड़ा, वसन, कोयले, मोनाल या फिर कबूतर। राइट आंसर है दोस्तों मोनाल। मोनाल हमारे उत्तराखंड का दोस्तों राज्य पक्षी है। ठीक है, जब हमारे राज्य का गठन हुआ था दोस्तों, उसके बाद क्या हुआ था, 2001 में राज्य के प्रतीक चिन्हों का निर्धारण किया गया था। जैसे कि भाई हमारा राज्य चिन्ह क्या होना चाहिए, राज्य पुष्प क्या होना चाहिए, ऐसे ही हमारे राज्य पक्षी क्या होना चाहिए। ठीक है, तो ऐसी जो हमारा राज्य पक्षी है दोस्तों वो कौन है, मोनाल है। मोनाल से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, जैसे कि भैया इसका वैज्ञानिक नाम क्या होता है, तो इसका वैज्ञानिक नाम होता है लोफोफोरस इम्पीजेनस। क्या होता है, लोफोफोरस। अब ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, अगर आपको नहीं आता तो उसको कहीं पे नोट डाउन कर लेना। लोफोफोरस इम्पीजेनस ये पूछा जाता है। ठीक है, तो मोनाल हमारा क्या है दोस्तों, राज्य पक्षी है। ठीक, चलिए आगे बढ़ेंगे। उत्तराखंड का राज्य पुष्प। अब दोस्तों फिर से प्रतीक चिन्हों के निर्धारण की बात आ रही है, तो इसमें हमारा राज्य पुष्प भी चुना गया था। तो हमारा राज्य पुष्प कौन सा है दोस्तों, ये है ब्रह्म कमल। ठीक है, ये जो ब्रह्म कमल है दोस्तों ये हमारा राज्य पुष्प है। ठीक है, राज्य पुष्प इसको दोस्तों वैसे स्थानीय भाषा में क्या बोलते हैं, कौल पद्म। ये पूछा जाता है क्वेश्चन, कौल पद्म स्थानीय भाषा में इसको बोला जाता है। ठीक है, इसकी यहाँ पर कुल मिला के उत्तराखंड में 24 प्रजातियां दोस्तों पाई जाती है। वैसे देखा जाए तो पूरे <clears throat> अगर हम विश्व की बात करें तो ये 210 इसकी प्रजातियां दोस्तों पाई जाती है ब्रह्म कमल। ठीक है, तो ब्रह्म कमल पूछा जाता है। ठीक है, और इसके अलावा ये भी पूछा जाता है इसका वैज्ञानिक नाम। तो वैज्ञानिक नाम इसका होता है दोस्तों सोसूरिया अबवेलेटा। क्या होता है, सोसूरिया अबवेलेटा। ठीक, अब वेलेटा। ज़्यादा फैक्ट्स डिस्कस नहीं करेंगे, थोड़ा-थोड़ा ही करेंगे क्योंकि 70 से ज़्यादा दोस्तों हमने क्वेश्चंस करने हैं, ठीक है। अगला देखेंगे अस्कोट वन्य जीव अभ्यारण्य किस अब जनपद में अवस्थित है। अस्कोट <clears throat> अस्कोट दोस्तों कहाँ पर अवस्थित है? यह है पिथौरागढ़ में, ठीक है। पिथौरागढ़ में दोस्तों अवस्थित है। इसकी स्थापना पूछी जाती है, 1986 में इसको दोस्तों स्थापित किया गया था, ठीक है। तो अस्कोट वन्य जीव विहार कहाँ पर है? पिथौरागढ़ में अवस्थित है, ठीक है। अब देखो राज्य पक्षी मोनाल का प्रिय आहार क्या है? हमारे राज्य पक्षी मोनाल का प्रिय आहार क्या है दोस्तों? ये होता है आलू, ठीक है। आलू को बड़े चाव से ये खाता है, तो इसका प्रिय आहार क्या है दोस्तों? आलू, ठीक है। फसल को भी दोस्तों ये वैसे नुकसान पहुंचाते हैं, ठीक है। तो आलू इनका मुख्य <clears throat> आहार है, ठीक है, प्रिय आहार है। चलिए आगे बढ़ेंगे। उत्तराखंड में कांचुल खर्क क्या है? ठीक, कांचुल खर्क या कांचुला खर्क पीसीएस मुख्य परीक्षा मार्ग है। जड़ी बूटी शोध केंद्र, सॉफ्टवेयर केंद्र, कस्तूरी मृग संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र। इसका राइट आंसर है कस्तूरी मृग संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र, ठीक है। मृग संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र, इसको क्या बोलते हैं दोस्तों? कांचुल खर्क बोला जाता है, ठीक है। ये कहाँ पर है दोस्तों? ये है चमोली में, ठीक है, चमोली में। इसकी स्थापना कब की गई थी? 1982, ठीक है। ये किसके लिए इसके स्थापित किया गया था? देखिए नाम से पता लग रहा है, कस्तूरी मृगों के संरक्षण एवं प्रजनन से दोस्तों संबंधित है, ठीक है। कस्तूरी मृग कौन है? कस्तूरी मृग दोस्तों हमारा क्या है? राज्य पशु है, ये भी पूछा जाता है, ठीक है। इसका वैज्ञानिक नाम होता है मास्कस काइसोगास्टर, ठीक है। हिमालयन मस्क डियर के नाम से भी दोस्तों इसको जाना जाता है। अभी इस पर भी क्वेश्चन आएंगे लेकिन फिर भी बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो कस्तूरी मृग संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र कहाँ पर है? चमोली में। 1982 में दोस्तों इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। वैसे जो अभी मैंने आपको बताया था जो अस्कोट अभ्यारण्य है ये भी दोस्तों कस्तूरी मृग के लिए ही फेमस है। 1986 में जो पिथौरागढ़ में अस्कोट अभ्यारण्य की स्थापना की गई थी वो किसके लिए स्थापना की गई थी? कस्तूरी मृगों के संरक्षण के लिए उसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। राज्य पुष्प ब्रह्मकमल की उत्तराखंड में कितनी प्रजातियां पाई जाती है? अभी मैंने आपको बताया कितनी पाई जाती है, 24, ठीक है। ओवरऑल विश्व में 210 पाई जाती हैं, ठीक है। <clears throat> अगला देखेंगे राज्य वृक्ष बुरांस। अब देखो यहाँ से पता लग गया कि जो हमारा राज्य वृक्ष है दोस्तों वो क्या है? बुरांस है, ठीक है। कभी कभार इसका वैज्ञानिक नाम भी पूछा जाता है, ठीक है। तो इसका वैज्ञानिक नाम क्या होता है? रोडोडेंड्रॉन अर्बोरियम, ठीक है। क्या होता है? रोडोडेंड्रॉन डेड्रॉन अर्बोरियम, ठीक। ये दोस्तों इसका क्या है? वैज्ञानिक नाम है। तो राज्य वृक्ष बुरांस में फूल लगने का टाइम कब होता है ये आपसे दोस्तों पूछा गया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों फरवरी से अप्रैल, ठीक है। फरवरी से अप्रैल के बीच में दोस्तों इसमें फूल लगने का समय। देखिए बसंत के मौसम में ये उगता है, ठीक है, इसका फूल, ठीक। और वैसे देखा जाए तो ये एक क्या है, पर्वतीय वृक्ष है, इसी मैदान में नहीं उगता ये वृक्ष, ठीक है। और वैसे जैसे जैसे हाइट बढ़ती जाती है इसका कलर बदलता जाता है। अगर आप नीची हाइट में देखेंगे जैसे 1500 से 4000 मीटर की ऊंचाई पे, तो बुरांस के जो फूल है इनका रंग चटक लाल होता है, लेकिन जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती जाती है तो फिर इसका क्या होता है, जो लाल है वो हल्का लाल होता चला जाता है। और ग्यारह फुट की ऊंचाई पर, ग्यारह फुट की ऊंचाई पर दोस्तों ये क्या हो जाता है, सफ़ेद रंग के बुरांस मिलने लग जाते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, ठीक है। अब आप बताइए राज्य में कुल कितने जिले हैं दोस्तों? जैसे कि आप जानते हैं हमारे राज्य में कुल मिला के तेरह जिले हैं, ठीक है। भाई नौ नवंबर 2000 को तेरह हिमालय जिलों को काट कर ही हमारे उत्तराखंड राज्य का गठन किया गया था सत्ताईसवें राज्य के रूप में। हिमालय राज्यों में इसका क्रम कितना है, ग्यारहवां है, कई बार मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। उत्तराखंड में कुल कितने जिले हैं, तेरह जिले हैं, दो हमारे मंडल हैं, कुमाऊं मंडल और गढ़वाल मंडल। आगे बढ़ेंगे, किस स्थिति को राज्य का नाम उत्तरांचल से उत्तराखंड कर दिया गया? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा जाता है, ठीक है। पहले जब दोस्तों हमारे राज्य का गठन हुआ था नौ नवंबर दो हज़ार को, तो हमारे राज्य का नाम उत्तरांचल रखा गया था, ठीक है। लेकिन बाद में एक जनवरी 2007 को, एक जनवरी 2007 को इसका नाम उत्तराखंड कर दिया गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। नया राज्य उत्तराखंड स्वरूप में आया। अब देखिए आपको पता है नया राज्य उत्तराखंड कब स्वरूप में आया था, यह आया था 9 नवंबर 2000 को, ठीक है। 9 नवंबर 2000 को ही हमारे उत्तराखंड का गठन हुआ था। वैसे यहाँ पर जो क्वेश्चन है वहाँ पर आना चाहिए था उत्तरांचल, उस समय पर नाम क्या था, उत्तरांचल था, ठीक है। तो 9 नवंबर 2000 को उत्तर प्रदेश के 13 हिमालयी जिलों को काटकर क्या बनाया गया था, हमारा उत्तराखंड बनाया गया था। सत्ताईसवें नंबर का ये राज्य है और ग्यारहवें नंबर का हिमालय राज्य है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। निम्न में से कौन सी विधानसभा सीट अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित है, ठीक है। देखिए हमारे यहाँ टोटल विधानसभा सीटें कितनी है दोस्तों, सत्तर है, ठीक है। इसमें से दो सीटें हमने एसटी के लिए आरक्षित करी हैं, तेरह करी हैं एससी के लिए, ठीक है, ध्यान रखना। तो दो सीटें जो एसटी वाली हैं वो आप याद करिएगा, कौन सी है, एक तो है चकराता, दूसरी है नानकमत्ता। तो यहाँ पर आपको कौन सी दिख रही है, चकराता विधानसभा सीट, तो ये अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नीचे आपको दो वक्तव्य दिए गए हैं और आपको बताना है कथन और कारण, और आपके सामने चार ऑप्शन है, ठीक है। देखिए उत्तरांचल राज्य में विधायिका में कुल सत्तर सदस्य हैं, हमारे विधानसभा में सत्तर सदस्य हैं, बिल्कुल सही है, अभी चुनाव हुए आपको पता भी होगा। हमारे राज्य में एक द्विसदनीय विधायिका है। द्विसदनीय विधायिका क्या होती है कि जहाँ पर विधानसभा भी होती है और विधान परिषद भी होती है, तो ये गलत है। हमारे यहाँ विधान परिषद नहीं है दोस्तों, ठीक है। हमारे यहाँ क्या है, राज्यपाल और विधानसभा केवल, ठीक है। हमारे विधानमंडल में क्या है, केवल राज्यपाल और विधानसभा, विधान परिषद हमारे यहाँ नहीं है, ठीक है। हालाँकि जब यूपी था तो उस समय पर क्या था कि भाई यहाँ पर विधान परिषद भी हुआ करती थी। भाई जब उत्तराखंड का गठन हुआ था तो उस समय पर क्या थे, 22 सदस्य कहाँ के थे, विधानसभा के थे, और जबकि 9 सदस्य क्या थे, विधान परिषद के थे। फिर एक सदस्य इसमें से निकल गया था तो 22 प्लस 8 का आंकड़ा बना था, 30 लोगों ने क्या बनाई थी, सरकार बनाई थी। तो ये सब किसमें कन्वर्ट हो गए थे, विधान परिषद में, विधानसभा में कन्वर्ट हो गए थे, ठीक है। उस समय पर यहाँ पर विधान परिषद हुआ करती थी, ठीक। तो फिलहाल अभी हम क्या देखेंगे, इसका क्या होगा कि ए तो सही है लेकिन बी वाला गलत है, यानी कि ए सही है किंतु आर गलत है, ठीक है। अगला देखेंगे, निम्न में से कौन सा उत्तरांचल का जिला नहीं है। भाई उत्तरांचल में हमारे जिले आपको पता होने चाहिए अच्छे से। देखिए रुद्रप्रयाग है, उधम सिंह नगर है, बागेश्वर, ये हमारे जिले हैं, लेकिन रुड़की दोस्तों जिला नहीं है। रुड़की आपकी क्या है दोस्तों, तहसील है। तहसील किसकी है, हरिद्वार के अंतर्गत है, ठीक है। ब्लॉक भी है ये, तहसील भी है। तो रुड़की क्या है दोस्तों, आपका एक जिला नहीं है, ये हरिद्वार के अंतर्गत आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, उत्तरांचल में एक ग्राम सभा की स्थापना की जाती है। उत्तरांचल में ग्राम सभा की स्थापना किसके द्वारा की जाती है? अब ग्राम सभा से आप क्या समझते हैं? ग्राम सभा का मतलब है उस पर्टिकुलर एरिया में पंजीकृत मतदाताओं की संख्या, ठीक है, यानी कि उस एरिया की वोटर लिस्ट। अब बताइए वोटर लिस्ट कौन बनाता है? बनाती है राज्य सरकार। तो राज्य सरकार के द्वारा ही दोस्तों ग्राम सभा की स्थापना की जाती है, ठीक है। इसके बाद देखिए राज्य में कितने नगर में नगर निगम है। अब दोस्तों ये थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन है। अभी तक दोस्तों कितने थे, आठ थे, अब कितने हो गए हैं, नौ हो गए हैं। एक श्रीनगर क्या बन गया, नया नगर निगम बन गया। बात कर लेता हूं मैं आपको बता देता हूं भाई नगर निगम कौन कौन से हैं। कुमाऊं की बात करेंगे, देखिए कुमाऊं में बात करें तो कुमाऊं में कौन कौन से हैं नगर निगम, कुमाऊं मंडल की बात करें, ठीक है। तो कुमाऊं मंडल में कौन कौन से हैं दोस्तों, जैसे कि पहला आता है हल्द्वानी, ठीक है, हल्द्वानी, रुद्रपुर और काशीपुर, ठीक है, हल्द्वानी, रुद्रपुर, काशीपुर, ये तीन यहाँ पर नगर निगम है। अब बात करेंगे गढ़वाल की, ठीक है, गढ़वाल की, तो गढ़वाल में दोस्तों कौन कौन है, देखिए गढ़वाल में सबसे पहला आएगा देहरादून, ठीक है, देहरादून, इसके बाद आएगा हरिद्वार, ठीक है, फिर आता है कोटद्वार, ठीक, फिर आता है ऋषिकेश, ठीक है, और फिर आता है रुड़की, ठीक, और अभी नया बना है श्रीनगर, ठीक हो गया। तो भाई गढ़वाल में कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, और कुमाऊं में कितने हैं दोस्तों, तीन, मतलब सॉरी गढ़वाल में कितने हैं, छः ना, एक दो तीन चार पाँच छः, सॉरी छः, और कुमाऊं में कितने हैं, तीन, तो छः और तीन का नौ का आंकड़ा बैठता है, ठीक है। तो नौ अभी नगर निगम है, ठीक है। चलिए आगे देखिए भाई, उत्तरांचल के किसी नगर निगम का नगर प्रमुख, नगर निगम का नगर प्रमुख क्या किया जाता है? राज्य सरकार द्वारा नियुक्त किया जाता है, राज्यपाल द्वारा नामित किया जाता है, स्थानीय जनता द्वारा निर्वाचित किया जाता है, सभासदों द्वारा निर्वाचित किया जाता है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? इसका राइट आंसर है स्थानीय जनता द्वारा निर्वाचित किया जाता है। भाई नगर निगम का जो नगर प्रमुख है, अगर आपके यहाँ नगर पालिका चुनाव होते होंगे तो उसको कैसे करते हैं आप? स्थानीय जनता द्वारा तो निर्वाचित होता है ना। नगर निगम का जो नगर प्रमुख है उसको हम वैसे जनरली क्या बोलते हैं? मेयर बोलते हैं, ठीक है। तो नगर निगम का जो मेयर है, तो आपके यहाँ जैसे अगर नगर निगम है, मान लेते हैं अगर आप हल्द्वानी से बिलोंग करते हैं, तो आप अपने नगर निगम के मेयर का चुनाव कैसे करते हैं? आप क्या करते हैं? सिंपली स्थानीय जनता द्वारा उसको निर्वाचित किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट है, ठीक है। अगला देखिए, उत्तराखंड राज्य की स्थायी राजधानी के चयन हेतु राज्य द्वारा बनाया गया आयोग है। बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई, स्थानीय राजधानी के चयन हेतु कौन सा आयोग दोस्तों बनाया गया था? तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है दोस्तों दीक्षित आयोग, ठीक है। भाई दीक्षित आयोग का ही दोस्तों उस समय पर गठन किया गया था। वैसे देखा जाए तो उस समय पर अंतरिम सरकार थी भाजपा, तो उसने क्या किया था, स्थायी राजधानी चयन आयोग का गठन किया था ग्यारह जनवरी, ग्यारह जनवरी 2001 को, ठीक है। बाद में क्या हुआ कि जो जस्टिस वीरेंद्र दीक्षित हैं, इनको 1 फरवरी 2003 को आयोग का क्या बनाया गया, अध्यक्ष बनाया गया। तब से इसका नाम क्या बन गया, दीक्षित आयोग बन गया, ठीक है। बाद में क्या किया, 2008 को दोस्तों इन्होंने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी मुख्यमंत्री को, और इन्होंने बोला था कि भाई जो गैरसैंण है उसको राजधानी नहीं बनाना चाहिए। इन्होंने बोला कि भाई जो देहरादून है उसी को ही स्थायी राजधानी बनाने की इसने सिफारिश की थी। जबकि कौशिक कमेटी ने क्या बोला था, कौशिक कमेटी जो कि उन्नीस सौ चौरानवे में गठित हुई थी, उसने बोला था कि भाई गैरसैंण को, क्योंकि ये हमारे उत्तराखंड का ज्यामितीय केंद्र है, यानी कि ज्योग्राफिकल, ज्योग्राफिकल भौगोलिक केंद्र बिंदु है, तो इसलिए ज्योग्राफिकल सेंटर है, तो इसलिए उसको बनाया जाना चाहिए। लेकिन दीक्षित आयोग ने एक सिरे से उसको नकार दिया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। उत्तरांचल राज्य के गठन की तिथि है क्या है आपके दोस्तों पता है, 9 नवंबर 2000, इसका राइट आंसर है, ठीक है। अगला देखेंगे, निम्न में से उत्तराखंड का जिला कौन सा नहीं है, ठीक। भाई चंपावत, बागेश्वर, रुद्रप्रयाग ये सभी उत्तराखंड के जिले हैं, बिजनौर उत्तराखंड के जिले में नहीं आता है, ठीक है। अगला देखेंगे, उत्तरांचल राज्य में महिलाओं के लिए सभी श्रेणी की सेवाओं में कितने प्रतिशत क्षितिज आरक्षण का प्रावधान किया गया है? भाई सभी श्रेणियों में कितने परसेंट का हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन दोस्तों, थर्टी परसेंट का, ठीक है, तीस परसेंट का, ठीक है। भुवन चंद्र खंडूरी है, इन्होंने अपने कार्यकाल में किया था, तीस प्रतिशत का दोस्तों आरक्षण किया गया था, हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन वुमेन्स को दिया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। <clears throat> उत्तरांचल विधानसभा में एक सदस्य नामित किया जाता है। उत्तरांचल विधानसभा में एक सदस्य कहाँ से नामित किया जाता है दोस्तों? एंग्लो इंडियन समुदाय से नामित किया जाता है। देखिए सत्तर विधानसभा सीटें हैं, प्लस एक कहाँ से किया जाता है? एंग्लो इंडियन समुदाय से। इस समय पर कौन है? जॉर्ज आइवन ग्रेगरी मैन, ठीक है, कौन है? जॉर्ज आइवन ग्रेगरी मैन, ठीक है। अब वैसे बात चल रही है कि अब नहीं चुना जाएगा, ठीक, ग्रेगरी मैन, ठीक, जॉर्ज आइवन ग्रेगरी मैन, ठीक। तो अब तो वैसे भी आपको पता है कि अब तो नई सरकार बनेगी, जल्दी ही 22 मार्च को पता चलेगा कि भाई कौन मुख्यमंत्री बनेगा। तो अब फिलहाल ये है कि एंग्लो इंडियन समुदाय से बात चल रही है कि नहीं अब लिया जाएगा कोई भी, ठीक है। अगला देखिए, उत्तराखंड भारत का कौन सा राज्य है? सत्ताईसवें नंबर का राज्य है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, ठीक है। अब देखिए उत्तराखंड उच्च न्यायालय कहाँ पर स्थित है दोस्तों? ये कहाँ पर है दोस्तों? नैनीताल में अवस्थित है, ठीक है। बहुत बार नैनीताल हाई कोर्ट से भी दोस्तों क्वेश्चंस बनते हैं, पूछा जाता है भी कौन से नंबर का ये हमारा उच्च न्यायालय है, तो ये कौन से नंबर का है दोस्तों? बीसवें नंबर का उच्च न्यायालय है, ठीक है। दोस्तों ये किस भवन में अवस्थित है ये भी पूछा जाता है, ठीक है। ये जहाँ पर क्या है ना, जिस भवन में अवस्थित है मतलब कि उसका निर्माण किसने किया था, ठीक है। तो सेंटोनी मैकडोनल्ड ने इसका निर्माण करवाया था कि जहाँ पर आज हमारा नैनीताल का, हमारा नैनीताल में उच्च न्यायालय भवन अवस्थित है, ठीक है। तो बहुत सारे प्रश्न भी इससे पूछे जाते हैं, ठीक। तो बीसवें नंबर का दोस्तों हमारे नैनीताल को उत्तराखंड उच्च न्यायालय में स्थापना, उत्तराखंड उच्च न्यायालय की नैनीताल में स्थापना की थी, जो कि दोस्त देश के बीसवें नंबर का हाई कोर्ट है, ठीक है। अगला देखेंगे, निम्न में से कौन सा गढ़वाल मंडल में नहीं है, ठीक। तो गढ़वाल मंडल में नहीं आपको बताना है। देखिए उत्तरकाशी हमारे गढ़वाल मंडल में है, रुद्रप्रयाग कहाँ पर है? गढ़वाल मंडल में है, पौड़ी भी गढ़वाल मंडल में है, लेकिन जो बागेश्वर है दोस्तों ये कुमाऊं मंडल में अवस्थित है। हमारे कुमाऊं मंडल में कितने जिले हैं दोस्तों? छः जिले हैं, जबकि गढ़वाल मंडल में सात जिले हैं, ठीक है। तो सात छः कितना हो गया? तेरह, ठीक। अगला देखेंगे उत्तराखंड के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो उत्तराखंड के दोस्तों प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? नित्यानंद स्वामी थे, ठीक है। जब नौ नवंबर 2000 को अंतरिम सरकार बनी थी तो उस समय पर दोस्तों क्या की हुआ था भाई, उस समय पर उत्तराखंड के प्रथम मुख्यमंत्री बने थे नित्यानंद स्वामी, ठीक है, नित्यानंद स्वामी बने थे। तो अंतरिम सरकार थी तो उस समय पर कितने थे दोस्तों ये भी पूछा जाता है। कुल मिला के तीस लोगों ने, तीस विधायकों ने अंतरिम सरकार बनाई थी। तो अंतरिम विधानसभा का गठन तीस विधायकों के द्वारा किया गया था, ठीक। तो ध्यान रखना उस समय पर कौन किसकी सरकार बनी थी? भाजपा की सरकार बनी थी, ठीक है। चलिए अगले बढ़ेंगे। पंचायती राज संशोधन अधिनियम 2008 के अंतर्गत पंचायतों में महिलाओं के आरक्षण की सीमा कितनी तय की गई है, ठीक है। ये भी दोस्तों एक बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। तो पंचायती राज संशोधन अधिनियम 2008 के अंतर्गत पंचायतों में महिला के आरक्षण की सीमा है 50 प्रतिशत, ठीक है। 50 प्रतिशत दोस्तों ये तय की गई है, ठीक है। तो ये भी प्रश्न कई बार पूछा जाता है, ठीक। तो पंचायती राज संशोधन अधिनियम 2008 के अंतर्गत पंचायतों में महिलाओं के आरक्षण की सीमा कितनी है दोस्तों? 50 प्रतिशत है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे।
मोनाल पक्षी किस ऊंचाई तक मिलता है? मोनाल पक्षी, ठीक, मोनाल हमारा राजकीय पक्षी, ठीक है, ये किस ऊंचाई तक मिलता है? तो ये दोस्तों किस ऊंचाई तक मिलता है? आठ हज़ार से बीस हज़ार फीट तक की ऊंचाई में दोस्तों ये मिलता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। ब्रह्म कमल किस देवता को चढ़ाया जाता है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। ब्रह्म कमल दोस्तों किस देवता को चढ़ाया जाता है? ये शिव जी को चढ़ाया जाता है, ठीक है। ब्रह्म कमल जनरली कहाँ चढ़ाया जाता है दोस्तों? सॉरी केदारनाथ में दोस्तों ये जनरली चढ़ाया जाता है, ठीक है। वैसे देखा जाए तो ब्रह्म कमल मिलता कहाँ पर? काफ़ी ऊंचाई पर मिलता है, जैसे कि फूलों की घाटी में, ठीक है, केदारनाथ वहीं साइड को ये उगता है और उस शिव देवता को दोस्तों ये चढ़ाया जाता है, ठीक है। अगला देखेंगे 2011 में राज्य में सृजित नया विभाग है। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। 2011 में दोस्तों जो नया विभाग का सृजन किया गया था वो किया गया था सुराज भ्रष्टाचार उन्मूलन एवं जनसेवा, ठीक है। तो सुराज भ्रष्टाचार उन्मूलन व जनसेवा विभाग का गठन किया गया था 2011 में, ठीक है। अगला देखेंगे राज्य विधानसभा की पहली उपाध्यक्ष। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, राज्य विधानसभा की पहली उपाध्यक्ष दोस्तों कौन थी? ये थी आपकी विजया बड़थ्वाल, ठीक है। राज्य विधानसभा की पहली उपाध्यक्ष कौन थी? विजया बड़थ्वाल, ठीक है। अगला देखेंगे उत्तराखंड की दूसरी राजभाषा कौन सी है? तो कौन सी है दोस्तों? हमारी संस्कृत है, ठीक है। 2010 से, जनवरी 2010 से हमारी द्वितीय राजभाषा दोस्तों कौन सी है? संस्कृत है। पहली कौन सी है? हिंदी, ठीक है। पहली भी पता होनी चाहिए, कई बार क्या होता है कि मैं दूसरी पता, पहली पता ही नहीं है, ठीक है। तो पहली कौन सी है? हिंदी है। दूसरी हमारी कौन सी है? संस्कृत है, ठीक है। उत्तराखंड की द्वितीय राज्य भाषा अभी हमने बोला कौन सी है दोस्तों? संस्कृत है, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर लगातार पेपर ये आ रहे हैं, पेपरों में आते जा रहे हैं, ठीक है क्वेश्चन। अब आपको क्या करना है, सूचियाँ सुमेलित करके सही आंसर चुनना है, ठीक है। तो आपके सामने क्या है भाई, देखिए विकासखंड दे रखे हैं और आपको जिला दे रखा है। हमारे यहाँ टोटल कितने विकासखंड है दोस्तों? 95, ठीक है। कौन सा विकासखंड किस जिले के अंतर्गत आता है दोस्तों, ये जरूर पढ़ लेना क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चंस बनते रहते हैं, ठीक। सबसे पहले देखो हवलबाग, हवलबाग आता है दोस्तों अल्मोड़ा के अंतर्गत, ठीक है। इसके बाद देखिए जो डुंडा है, डुंडा कहाँ पर है? ये है उत्तरकाशी में, ठीक है। ओखलकांडा आता है नैनीताल में और खानपुर आता है दोस्तों हरिद्वार में, ठीक हो गया। तो यहाँ से दोस्तों क्या बनता है, आ, ये देखिए ये है चार चार, मतलब कि जो पैटर्न बनेगा वो क्या बनेगा, देखिए ये गया चार एक दो तीन, ठीक है। तो चार एक दो तीन यानी कि सी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट बनता है, ठीक। चलो आगे बढ़ेंगे। उत्तराखंड में सर्वाधिक और सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला है। देखिए सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल, सबसे कम क्षेत्रफल हमेशा से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा किसका है दोस्तों? चमोली का। सबसे कम किसका है? चंपावत का, ठीक है। चमोली का क्षेत्रफल भी आपसे पूछा जा सकता है कितना होता है दोस्तों? आठ हज़ार तीस वर्ग किलोमीटर, जबकि चंपावत का है सत्रह सौ छियासठ वर्ग किलोमीटर। बार बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो उत्तरकाशी कहीं से भी सही नहीं है, अभी चमोली है, ठीक है, चमोली और चंपावत, ठीक है। अगला देखो क्षेत्रफल के घटते क्रम के आधार पर निम्न जनपदों का अपने सही क्रम बताना है। तो भाई सबसे बड़ा कौन सा है?
बहुत इजी है आपके लिए बताना। सबसे बड़ा कौन सा दोस्तों? चमोली है। फिर उसके बाद कौन आएगा? उत्तरकाशी। यहाँ पर से आप देख सकते हैं, ऑप्शन से ही आपको पता लग जाएगा। सबसे बड़ा कौन है? चमोली, फिर है उत्तरकाशी, फिर है पिथौरागढ़, पौड़ी, नैनीताल। तो सी वाला ऑप्शन दोस्तों इसका करेक्ट हो जाता है, ठीक है। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। आज बहुत सारे क्वेश्चन करने इसलिए ज़्यादा भी डिस्कस नहीं कर सकता, ठीक है। राज्य की कुल पाँच लोकसभा सीटों में से कितनी सीटें एससी के लिए सुरक्षित है? अब देखिए ये भी अच्छा क्वेश्चन है। पहली बात तो हमारे यहाँ लोकसभा सीटें कितनी है दोस्तों? पाँच है, ठीक है। कौन कौन सी हैं दोस्तों? अल्मोड़ा, ठीक है, नैनीताल, अल्मोड़ा नैनीताल हो गया। फिर इसके बाद दोस्तों जैसे कि अल्मोड़ा नैनीताल में, नैनीताल में उधम सिंह नगर वाली सीट भी जुड़ जाती है, ठीक है। तो नैनीताल उधम सिंह नगर इसको मान सकते हैं। तीन हमारी क्या होगी? दो मतलब आप कुमाऊं के लिए मान लो और तीन आपका मान लो गढ़वाल में मान लो, ठीक है। तो गढ़वाल में कौन सी, एक तो टिहरी की अलग हो जाती है, ठीक है। फिर बाकी आपकी गढ़वाल क्षेत्र में पौड़ी को आप एक अलग मान लो और एक फिर आपकी क्या होगी, हरिद्वार होगी, ठीक है। तो ये पाँच हमारी दोस्तों क्या है, लोकसभा सीट है। तो इसमें से एक वाली कौन सी, अल्मोड़ा वाली, ये एससी के लिए दोस्तों आरक्षित है। तो एक इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। लोकसभा सीटें समझ में आ गया होगा, दो कहाँ पर है, कुमाऊं के लिए मान लो, और तीन कहाँ पर मान लो, गढ़वाल के लिए मान लो, ठीक है। तो ऐसे करके दोस्तों आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए अगला देखेंगे, उत्तराखंड के प्रथम राज्यपाल कौन थे? उत्तराखंड के प्रथम राज्यपाल थे श्री सुरजीत सिंह बरनाला। हमारे बरनाला जी पहले राज्यपाल थे, नौ नवंबर दो हज़ार को ही पहले राज्यपाल बने थे श्री सुरजीत सिंह बरनाला, ठीक है। पंचायतों में महिलाओं को कितने प्रतिशत का आरक्षण दिया गया है? पचास प्रतिशत का आरक्षण दिया गया है, ठीक है। बार बार ये क्वेश्चन आता रहता है, ठीक है। अब चलो, राज्य सेवा में एससी, एसटी और ओबीसी को कितना आरक्षण दिया गया है? एससी को कितना है, एसटी को कितना है, ओबीसी को कितना है, बार बार ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? एससी को कितना है 19 परसेंट, एस टी को है चार परसेंट और ओबीसी को कितना है चौदह परसेंट। उन्नीस चार चौदह, ठीक है, ये याद रखना। आरक्षण से भी बहुत सारे प्रश्न बनते रहते हैं, ठीक है। अब अगला देखो, राज्य सेवा में स्वतंत्रता संग्राम सेनानी व राज्य आंदोलनकारियों को कितना आरक्षण दिया गया है? तो कितना गया है दोस्तों? स्वतंत्रता संग्राम सेनानी को दो परसेंट है, जबकि राज्य आंदोलनकारियों को कितना दिया गया है? दस परसेंट का आरक्षण दिया गया है, ठीक है। तो क्या इसका राइट आंसर हो जाएगा? दो परसेंट व दस परसेंट, ठीक है। अगला देखिए, राज्य में भूतपूर्व सैनिकों खिलाड़ियों को कितना आरक्षण दिया गया है? भूतपूर्व सैनिकों को कितना दिया गया दोस्तों? पाँच। खिलाड़ियों को कितना दिया गया? चार। तो यानी कि पाँच परसेंट और चार परसेंट, ठीक है। फिजिकली हैंडीकैप को कितना है? तीन परसेंट, ठीक। तो ये सब चीज़ें आप थोड़ा सा पढ़ के चले जाना वहाँ पर अच्छे से, हो सकता है इनसे भी प्रश्न आ जाए, ठीक है। अगला देखो, रुद्रप्रयाग, चंपावत और बागेश्वर जिले कब सृजित किए गए? ठीक है, रुद्रप्रयाग, चंपावत और बागेश्वर जिलों का सृजन कब किया गया? तो कब हुआ था दोस्तों इनका सृजन? 1997 में हुआ था, ठीक है। उन्नीस सौ सत्तानवे में रुद्रप्रयाग, चंपावत और बागेश्वर का सृजन हुआ था, ठीक है। चंपावत का दोस्तों हो गया था 15 सितंबर को, ठीक है, 15 सितंबर को, जबकि रुद्रप्रयाग को जो बागेश्वर हैं दोस्तों इसका हुआ था 18 सितंबर को, ठीक है।
सबका कब हुआ था? 1997 में हुआ था, ठीक है। अगला देखेंगे किस जिले में सर्वाधिक गांव है। तो सर्वाधिक गांव वाला जिला दोस्तों कौन सा है? पौड़ी है, ठीक है। सर्वाधिक गांव वाला जो जिला है दोस्तों कौन है? पौड़ी है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए सर्वाधिक नगरों वाला जिला कौन सा है तो वो है हरिद्वार, ठीक है। सबसे ज़्यादा नगरीकृत जिला कौन सा है दोस्तों? वो है देहरादून। मान लेना कि तीनों अलग अलग क्वेश्चन है, ठीक है। अगला देखेंगे गढ़वाल मंडल का मुख्यालय दोस्तों कहाँ पर है? गढ़वाल मंडल का मुख्यालय दोस्तों कहाँ पर है? पौड़ी में है, ठीक है। तो पौड़ी में है गढ़वाल मंडल का मुख्यालय, ठीक है। अगला देखेंगे राज्य में राजस्व पुलिस व्यवस्था कब से लागू है? देखिए राजस्व व्यवस्था दोस्तों यहाँ पर कब से है? यहाँ पर लागू है 1875 से, ठीक है। राजस्व पुलिस समझते हैं ना कि जैसे इसमें कौन कौन होते हैं, जैसे पटवारी है, नायब तहसीलदार है, तहसीलदार है, ठीक है। इनको क्या होता है कि जैसे राजस्व के संग संग क्या होता है, पुलिस का भी काम करना पड़ता है, ठीक है। तो ये व्यवस्था दोस्तों कब से लागू है? ये हमारे ये रेवेन्यू पुलिस इसको बुलाया जाता है, तो 1874 के बाद से दोस्तों ये लागू है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। निम्न जिलों व तहसीलों में कौन सुमेलित नहीं है? ठीक, आपको बताना है कौन से जिले से कौन सा तहसील नहीं है। देखिए भाई टिहरी ऑफकोर्स घनसाली है, देहरादून विकासनगर, पिथौरागढ़ बेरीनाग, लेकिन चमोली मोरी नहीं है। मोरी कहाँ पर है दोस्तों? उत्तरकाशी में, ठीक है। अगला देखेंगे निम्न जिलों ब्लॉकों में कौन सुमेलित नहीं है। चलिए अगला देखेंगे, अल्मोड़ा में सल्ट ब्लॉक है, बिल्कुल है। हरिद्वार में गरुड़ है, नहीं है। हरिद्वार गरुड़ है, कहाँ पर है गरुड़? बागेश्वर में, ठीक है। बाकी चमोली, थराली, उत्तरकाशी, पुरोला बिल्कुल सही है, ठीक है। अगला देखेंगे निम्न जिलों में सबसे सबसे अधिक क्षेत्रफल वाला जिला। देखिए ये थोड़ा सा अलग सा क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको क्या करना है कि ये जो जिले हैं इनमें से अधिक क्षेत्रफल वाला जिला बताना है, क्योंकि ये आपके क्या है चारों में से, मतलब यहाँ पर उत्तरकाशी नहीं, मतलब आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको बताना है कि सबसे अधिक क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है, ठीक है। तो इनमें से सबसे अधिक क्षेत्रफल वाला जो जिला है दोस्तों वो कौन सा है? वो है हरिद्वार, ठीक है। हरिद्वार वैसे सबसे कम किसका होगा? ऑफकोर्स चंपावत का होगा, लेकिन हरिद्वार क्या है इन चारों में से सबसे अधिक क्षेत्रफल वाला दोस्तों जिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, निम्न में से उत्तराखंड की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? पहली महिला राज्यपाल की बात हो रही है तो दोस्तों कौन थी? श्रीमती मार्गरेट अल्वा, ठीक है। मार्गरेट अल्वा हमारे चौथे नंबर की राज्यपाल हैं, ठीक है, लेकिन पहली महिला राज्यपाल थी, ठीक है। पहले कौन थे? सुरजीत सिंह बरनाला, दूसरे हो गए सुदर्शन अग्रवाल, तीसरे कौन हो गई? बी एल जोशी, और चौथे नंबर पे हो गए मार्गरेट अल्वा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। उत्तराखंड विधानसभा में कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? तो उत्तराखंड विधानसभा में कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं दोस्तों? कितने किए जाते हैं? एक किया जाता है, एंग्लो इंडियन से ना, अभी बताया आपको, तो एंग्लो इंडियन से मनोनीत किया जाता है, ठीक है। अच्छा, अभी कौन राज्यपाल है दोस्तों? अभी कौन है? कभी कभार ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है, ठीक है। तो लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह अभी हमारे उत्तराखंड के राज्यपाल हैं, ठीक है। अगला देखेंगे, राज्य लोक सेवा आयोग अपने कार्यों की वार्षिक रिपोर्ट किसको देगा?
तो ये किसको देता है दोस्तों? राज्य के राज्यपाल को। जो राज्य लोक सेवा आयोग है अपने कार्यों की वार्षिक रिपोर्ट किसको देता है दोस्तों? ये राज्य के राज्यपाल को देता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड मंत्री परिषद में अधिकतम मंत्री कितने हो सकते हैं? अच्छा क्वेश्चन है। तो उत्तराखंड मंत्री परिषद में अधिकतम मंत्री दोस्तों कितने हो सकते हैं? ये हो सकते हैं बारह, ठीक है। यहाँ पर मुख्यमंत्री की भी बात हो रही है, क्योंकि मुख्यमंत्री भी तो अपने आप में एक मंत्री होता है ना। तो मंत्री परिषद में अधिकतम मुख्यमंत्री को जोड़कर कितने मंत्री हो सकते हैं दोस्तों? बारह हो सकते हैं, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है और ये बार बार रिपीट होता रहता है, ठीक है। उत्तराखंड विधानसभा में अनुसूचित जनजाति के लिए कितनी सीटें आरक्षित हैं? जैसे कि मैंने आपको बताया दो हैं, चकराता और नानक मत्ता, ठीक है। उत्तराखंड के पहले राज्यपाल कौन थे? कई बार आ चुका है, श्री सुरजीत सिंह बरनाला, ठीक है। उत्तराखंड विधानसभा में एक सदस्य नामित किया जाता है एंग्लो इंडियन समुदाय से। उत्तराखंड राज्य का राज्य पुष्प है वो है ब्रह्म कमल, ठीक है। देखिए ये प्रश्न तो आते ही रहेंगे, ठीक। अगला देखेंगे, उत्तराखंड में राष्ट्रपति शासन कब हुआ था, ठीक है। तो उत्तराखंड में राष्ट्रपति शासन कब हुआ था दोस्तों? 27 मार्च 2016 को लागू किया गया था। उस समय पर राष्ट्रपति कौन थे? प्रणब मुखर्जी थे। उस समय पर मुख्यमंत्री कौन थे? हमारे हरीश रावत जी, ठीक है। कांग्रेस की सरकार थी, ध्यान रखना। उत्तराखंड में राष्ट्रपति शासन 27 मार्च 2016 को लगा था, ठीक है। अगला देखेंगे, उत्तराखंड के प्रथम पुलिस महानिदेशक। तो उत्तराखंड के प्रथम पुलिस महानिदेशक कौन थे दोस्तों? वो थे अशोक कांत शरण, ठीक है। पुलिस महानिदेशक कौन थे? अशोक कांत शरण, ठीक है। और दोस्तों अभी कौन है? अभी भी पूछा जाता है तो अभी भी कौन है? अशोक ही है, लेकिन अशोक आगे से क्या लिख लेना? कुमार, ठीक है। तो फिलहाल अभी कौन है? अशोक कुमार, और पहले कौन थे? अशोक कांत शरण थे, ठीक है। उत्तरांचल का नाम उत्तराखंड कब हुआ? कब हुआ दोस्तों? एक जनवरी 2007 को, ठीक है। अगला देखिए, मोनाल किस राज्य का राज्य पक्षी है? तो मोनाल किस राज्य का राज्य पक्षी है दोस्तों? केवल अभी फिलहाल उत्तराखंड का। उस समय पर आंसर बी और सी हुआ करता था, हिमाचल प्रदेश का भी हुआ करता था, लेकिन मोनाल अब हिमाचल का राज्य पक्षी नहीं है, यहाँ का है जजुराना, ठीक है। जजुराना नामक पक्षी है दोस्तों, अब ये हिमाचल प्रदेश का राज्य पक्षी है। उत्तराखंड का कौन है? मोनाल है, ठीक है। अगला देखेंगे, उत्तराखंड के प्रथम राज्यपाल कौन थे? सुरजीत सिंह बरनाला। कितने यहाँ पर दोस्तों विकासखंड है? 95 दोस्तों यहाँ के विकासखंड है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उत्तराखंड राज्य का राजकीय खेल क्या है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। उत्तराखंड राज्य का राजकीय खेल दोस्तों क्या है? फुटबॉल है दोस्तों। 2011 में किया गया था, ठीक है। इस मतलब हमारा जो राजकीय प्रतीक है, इस प्रतीक का निर्धारण राजकीय खेल कब किया गया था? 2011 में फुटबॉल। उस समय पे कौन सी सरकार थी? बीजेपी की, ठीक है। अगला देखो, कौन सा सत्य नहीं है? अब आप सामने देख सकते हैं उत्तराखंड राज्य का राज्य खेल भाई बैडमिंटन नहीं है, क्या है? फुटबॉल है, ठीक है। बाकी सब सही है, ठीक। उत्तराखंड में लोकसभा की कितनी सीटें हैं? लोकसभा की दोस्तों कितनी सीटें हैं दोस्तों यहाँ पर? पाँच। राज्यसभा की कितनी सीटें हैं यहाँ पर? तीन, ठीक है, तीन राज्यसभा की, ठीक। माननीय उच्च न्यायालय कहाँ पर अवस्थित है दोस्तों? नैनीताल में अवस्थित है, ठीक है। अगला देखेंगे, चलिए अगला क्वेश्चन अच्छा है।
कुमाऊं मंडल के कितने जनपद गढ़वाल मंडल की सीमा को स्पर्श करते हैं? कुमाऊं मंडल के कितने जनपद है? ठीक है, तो कितने करते हैं दोस्तों? करते हैं चार, तो यानी कि इनमें से कोई नहीं इसका राइट आंसर है। देखिए कुमाऊं मंडल के कौन कौन से हैं? देखिए पहला आता है नैनीताल, फिर आता है अल्मोड़ा, बागेश्वर और पिथौरागढ़। ठीक है, ये कुमाऊं के चार जिले हैं जो कि गढ़वाल मंडल की सीमा को स्पर्श करते हैं। ठीक है, ऐसे ही पूछा जा सकता है कि भाई गढ़वाल के कितने जिले करते हैं, तो गढ़वाल के दो करते हैं। ठीक है, कौन कौन है? एक है आपका चमोली, ठीक है, और दूसरा है आपका पौड़ी गढ़वाल। ठीक है, तो पौड़ी गढ़वाल और चमोली ये दो जिले हैं जो कि गढ़वाल मंडल के, जो कि कुमाऊं मंडल के सीमा को स्पर्श करते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन है कुमाऊं मंडल के कितने जिले गढ़वाल मंडल की सीमा को स्पर्श करते हैं। ठीक है, तो कुमाऊं मंडल के करते हैं चार, जबकि गढ़वाल मंडल के करते हैं दो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। उत्तराखंड के प्रथम मुख्य सचिव कौन थे? उत्तराखंड के प्रथम मुख्य सचिव दोस्तों कौन थे? अजय विक्रम सिंह। ठीक है, वर्तमान में कौन है? एस एस संधू, सुखबीर सिंह संधू। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। कुमाऊं मंडल में कितने जिले हैं? कुमाऊं मंडल में दोस्तों कितने जिले हैं? अभी मैंने आपको बताया छह जिले हैं। गढ़वाल मंडल में कितने हैं? सात। द्वितीय राजभाषा दोस्तों कौन सी है? संस्कृत है। ठीक है, अगला देखेंगे उत्तराखंड में का राज्य पशु कौन सा है दोस्तों? राज्य पशु हमारा है कस्तूरी मृग। ठीक है, <clears throat> माइस्कस काइसोगास्टर। ठीक है, राज्य पुष्प हमने बताया आपको ब्रह्म कमल। ठीक है, अगला देखिए राज्य के लिए महाधिवक्ता की नियुक्ति। भाई महाधिवक्ता एडवोकेट जनरल, महाधिवक्ता से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है। देखिए महाधिवक्ता कार्यालय के अंतर्गत है, तो भाई आपसे पूछा जाएगा कि भाई हमारे राज्य की एजी की नियुक्ति है ना, एडवोकेट जनरल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? किसके द्वारा की जाती है दोस्तों? ये की जाती है हमारे राज्य के राज्यपाल के द्वारा। ठीक है, राज्य के राज्यपाल, ठीक है, राष्ट्रपति मत कराना वहाँ, ठीक, तो राज्य के राज्यपाल के द्वारा की जाती है। ठीक है, तो डी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट हो गया। ठीक है, अगला देखेंगे उत्तराखंड में नगर निगमों के मेयर का चुनाव कौन करता है? तो भाई उत्तराखंड नगर निगमों में अभी मैंने आपको बताया नगर निगम का कौन होता है मेयर, तो कौन करता है? प्रत्यक्ष रूप से जनता करती है। ठीक है, जनता करती है। ठीक, अब अगला देखिए कौशिक कमेटी का गठन कब हुआ था? दोस्तों कौशिक कमेटी का गठन कब हुआ था? वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में। ठीक है, उन्नीस सौ चौरानवे में कौशिक कमेटी का गठन हुआ था और इनके द्वारा रिपोर्ट दी गई थी कि भाई जो गैरसैंण है इसको उत्तराखंड की राजधानी बनाई जानी चाहिए। बड़ी इंपॉर्टेंट कमेटी है कौशिक कमेटी। ठीक, तो दोस्तों ये थे आज के प्रश्न। अभी फ़िलहाल प्रैक्टिस सेट 1 में आपको इतने क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इसकी पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करवा दूंगा, वहां से आप देख सकते हैं। अभी जो अद्यतन परीक्षा वाणी आई है उससे रिलेटेड ये क्वेश्चंस मैं आपको करवा रहा हूँ। ठीक है, जल्दी प्रैक्टिस सेट 2 भी लेकर आऊँगा और ऐसे ही आपको सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन पर डे के मैं आपको करवा दूंगा। बूस्टर क्लासेस रहेंगी, आपको बहुत सारी चीज़ें जहाँ पर जानने को मिलेंगी, रिवीजन हो जाएगा अच्छे से। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care and good bye.